भैया अमेठी नहीं तो क्या हुआ, वायनाड की सीट अब भी एक विकल्प है rahul gandhi के लिए। नमस्कार, एक बार फिर से लेकर आई हूँ ये बड़ी अपडेट लोकसभा चुनाव को लेकर। मैं तृप्ति आपको बता दूं, जो नई खबर आई है, बड़ी खबर आई है rahul gandhi के पक्ष में। जी हां, अमेठी से पीछे चल रहे rahul gandhi को वायनाड में बड़ी जीत मिलने की उम्मीद है, क्योंकि वायनाड से काफी आगे चल रहे हैं rahul gandhi, जिनके लिए साउथ में एक बड़ी विकल्प मिल गई है। जी हां, लगता है कि rahul gandhi को पहले से ही इस बात की उम्मीद थी कि अगर अमेठी में उन्हें स्मृति ईरानी के आगे झुकना पड़ जाए तो वो नहीं झुकेंगे, क्योंकि उनके पास विकल्प है वायनाड। जी हां, वायनाड से आगे चल रहे हैं rahul gandhi और ये बड़ी खबर कांग्रेस के पक्ष में आई है। लेकिन अगर बात करें पूरे देश भर की तो अस्सी सीटों में अब तक कांग्रेस अड़ी है, तो वहीं शुरुआती रुझान को लेकर बात हो रही है कि काफी ज्यादा आगे हो रही है, कांग्रेस से भी ज्यादा आगे निकलने वाली। अगर अन्य सीटों की माने तो अन्य सीट और साथ में कांग्रेस मिलकर भी एन डी ए को बड़ा मुकाबला नहीं दे पा रहे हैं। वहीं सबसे ज्यादा अस्सी सीटों को लेकर बैठने वाली उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में अब भी एन डी ए काफी आगे निकल आई है। जी हां, उत्तर प्रदेश में बत्तीस सीटों से आगे है एन डी ए, ग्यारह से महागठबंधन और कांग्रेस से दो सीटों से ही सिर्फ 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 दो सीटों से आगे। ऐसे में दो सौ अड़सठ सीटों के रुझान को अपनी तरफ रखने वाले एन डी ए के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि पूरे देश भर में शुरुआती रुझान में अब तक एन डी ए आगे है, तो वहीं तिरासी सीटों से आगे चल रही है यू पी ए और छिहत्तर सीटों से लेकर सत्तर सीटों को लेकर खबर आई है अन्य की तरफ से। लेकिन एन डी ए के मुकाबले में अभी ना तो अन्य सामने आ पाया है ना ही कांग्रेस यानी कि यू पी ए। ऐसे में वायनाड भले ही rahul gandhi के पक्ष में हो, लेकिन सरकार कांग्रेस के पक्ष में इस बार बनेगी या नहीं, इसे लेकर मुश्किल है तय करना उनके लिए फैसला। फिलहाल हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ वायनाड को लेकर। आपको बता दें, वायनाड से rahul gandhi की जीत के पीछे कारण ये है कि फिलहाल साउथ से बीजेपी को काफी ज्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, जहां से तमाम बड़ी खबरें आ रही है कि बीजेपी के लिए साउथ मुश्किल का एक सबब बना हुआ है। लेकिन नॉर्थ की बात करें, अगर ईस्ट की बात करें, वेस्ट की बात करें तो राजस्थान में भारी बहुमत मिलने की उम्मीद है, एक बार फिर बीजेपी की सरकार बनने की उम्मीद है। तो वहीं उत्तर प्रदेश में गठबंधन भले ही कड़ी टक्कर देना चाहे, लेकिन एन डी ए अब भी हर मुकाबले में एन डी ए उत्तर प्रदेश में भी गठबंधन से काफी आगे है, लेकिन कांग्रेस उत्तर प्रदेश में कहीं नहीं। सिर्फ और सिर्फ वायनाड अभी एक बड़ी उम्मीद बनी है rahul gandhi के लिए। देखते हैं अब जो ये नतीजा आने वाले दिनों में किस तरह बदलता है आने वाले कुछ समय में, क्योंकि कुछ घंटे रह गए हैं फाइनल रिजल्ट आने में और अब तक जो भी खबरें आई हैं, चार सौ चौंतीस सीटों को लेकर रुझान तय हो चुका है, जिसमें से बात करें एन डी ए की तो दो सौ छिहत्तर सीटें एन डी ए के पक्ष में हैं। बता दें आपको यू पी ए जो है पचासी सीटों पर बरकरार है, तो वहीं तिहत्तर सीटों पर अन्य है। लेकिन एन डी ए सरकार बनाएगी क्योंकि ऐसा लगने लगा है कि एग्जिट पोल का नतीजा काफी हद तक तय होने वाला है, सही होने वाला है। देखते हैं आने वाले दिनों पलटता है कि नहीं पलटता है ये बाजी, क्योंकि एन डी ए की सरकार अब तक आगे चल रही है। rahul gandhi के लिए सिर्फ और सिर्फ वायनाड है जहां से उन्हें आगे रहने का मौका मिला है और अब तक वायनाड से rahul gandhi आगे है। देखते रहें आप हमारा चैनल और हर खबर के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें ताकि एक भी अपडेट आप मिस ना कर पाएं। और इसके लिए आप हमारे चैनल को फॉलो करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।